नमस्कार दोस्तों, के एस जी के स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज का हमारा टॉपिक है Current Affairs 24 April 2020 के महत्वपूर्ण Current Affairs. प्रश्न एक, अप्रैल 2020 में फ्रांस स्थित रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा वार्षिक विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 जारी किया गया। इस सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा? उत्तर, 142वें स्थान पर भारत रहा। महत्वपूर्ण तथ्य, अप्रैल 2020 में फ्रांस स्थित रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा वार्षिक विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 जारी किया गया। इस सूचकांक में कुल 180 देशों को शामिल किया गया। इस सूचकांक में नॉर्वे स्कोर सात पॉइंट चौरासी को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। इसके पश्चात फिनलैंड स्कोर सात पॉइंट तिरानवे दूसरे, डेनमार्क स्कोर आठ पॉइंट तेरह तीसरे, स्वीडन स्कोर नौ पॉइंट पच्चीस चौथे तथा नीदरलैंड स्कोर नौ पॉइंट छियानवे पाँचवें स्थान पर हैं। इस सूचकांक में निचले पांच स्थान उत्तर कोरिया एक सौ अस्सीवां स्थान, तुर्कमेनिस्तान एक सौ उनासीवां स्थान, इरिट्रिया एक सौ अठहत्तरवां स्थान, चीन एक सौ सतहत्तरवां स्थान तथा जिबूती एक सौ छिहत्तरवां स्थान रहा। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत एक सौ बयालीसवें स्थान स्कोर पैंतालीस पॉइंट तैंतीस पर है। सूचकांक में भारत के पड़ोसी देशों में भूटान सड़सठवां, नेपाल एक सौ बारहवां, श्रीलंका को एक सौ सत्ताईसवां, पाकिस्तान को एक सौ पैंतालीसवां तथा चीन को एक सौ सतहत्तरवां स्थान प्राप्त हुआ। विश्व के अन्य विकसित देशों में जर्मनी को ग्यारहवां, कनाडा को सोलहवां, फ्रांस को चौंतीसवां, यूनाइटेड किंगडम को पैंतीसवां तथा यूएसए को पैंतालीसवां स्थान प्राप्त हुआ। विश्व के देशों में प्रेस की स्थिति के बारे में रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स नामक एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन द्वारा वर्ष 2002 से प्रतिवर्ष यह सूचकांक जारी किया जा रहा है। यह संगठन प्रेस की स्वतंत्रता की वकालत करता है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। इसका मुख्यालय पेरिस में है। इस संगठन को संयुक्त राष्ट्र में सलाहकार की स्थिति प्राप्त है। प्रश्न दो, तेईस अप्रैल 2020 को संपूर्ण विश्व में विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस मनाया गया। इस वर्ष किस शहर को विश्व पुस्तक की राजधानी चुना गया?
उत्तर, कुआलालंपुर को विश्व पुस्तक की राजधानी चुना गया। महत्वपूर्ण तथ्य 23 अप्रैल 2020 को पूरे विश्व में विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस मनाया गया। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य पुस्तकों की शक्ति को पहचानना था। इस वर्ष कुआलालंपुर मलेशिया शहर को विश्व पुस्तक राजधानी चुना गया। वर्ष उन्नीस में फ्रांस की राजधानी पेरिस में आयोजित यूनेस्को की सामान्य सभा में प्रतिवर्ष 23 अप्रैल को इस दिवस को मनाने का फैसला लिया गया। 23 अप्रैल विश्व साहित्य में एक प्रतीकात्मक तिथि है, क्योंकि 23 अप्रैल 1616 को ही तीन महान साहित्यकार William Shakespeare, Miguel de Cervantes और इनका गार्सिलासो डेला वेगा का निधन हुआ था। प्रश्न तीन, अप्रैल 2020 में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा देश में वर्ष 2020-21 में रिकॉर्ड कितने करोड़ टन अनाज उत्पादन का लक्ष्य रखा गया? उत्तर, उनतीस करोड़ तिरासी लाख टन का लक्ष्य रखा गया। महत्वपूर्ण तथ्य, अप्रैल 2020 में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा सामान्य मानसून की उम्मीद के मद्देनजर देश में वर्ष 2020-21 में रिकॉर्ड उनतीस करोड़ तिरासी लाख टन अनाज उत्पादन का लक्ष्य रखा गया। इस दौरान अनाज उत्पादन में तिरसठ लाख पचास हजार टन वृद्धि का अनुमान है। मंत्रालय ने खरीफ फसल में चौदह करोड़ निन्यानवे लाख टन अनाज उत्पादन का लक्ष्य रखा है। रबी फसल के दौरान चौदह करोड़ चौरासी लाख टन अनाज उत्पादन का लक्ष्य है। वर्ष 2020-21 में 11 करोड़ पिचहत्तर लाख टन धान उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। गेहूं उत्पादन का लक्ष्य 10 करोड़ पैंसठ लाख टन रखा गया है। प्रश्न चार, बाईस अप्रैल 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे में संशोधन हेतु अध्यादेश लाने को मंजूरी प्रदान की। इस अध्यादेश के तहत गंभीर चोट पहुंचाने पर दोषी को कितने वर्ष तक की कैद का प्रावधान किया गया है? उत्तर, छः महीने से लेकर सात वर्ष तक की कैद का प्रावधान किया गया है। महत्वपूर्ण तथ्य, 22 अप्रैल 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे में संशोधन हेतु अध्यादेश लाने को मंजूरी प्रदान की गई। इस संशोधन अध्यादेश में स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले को संज्ञेय और गैर जमानती अपराध की श्रेणी में रखा गया है।
अध्यादेश में स्वास्थ्य कर्मियों को चोट पहुंचाने पर या संपत्ति को नष्ट करने पर मुआवजे का प्रावधान है। राष्ट्रपति ने इस अध्यादेश की उद्घोषणा हेतु मंजूरी प्रदान कर दी है। इस अध्यादेश के अनुसार ऐसा हिंसक कृत्य करने या इसमें सहयोग करने पर तीन महीने से लेकर पाँच वर्ष तक की कैद और पचास हजार से लेकर दो लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है। गंभीर चोट पहुंचाने पर दोषी को छः महीने से लेकर सात वर्ष तक की कैद की सजा और एक लाख से लेकर पाँच लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान है। प्रश्न पाँच, बाईस अप्रैल 2020 को संपूर्ण विश्व में विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। वर्ष 2020 में इस दिवस का मुख्य विषय क्या था? उत्तर, जलवायु कार्यवाही इस दिवस का मुख्य विषय था। महत्वपूर्ण तथ्य, 22 अप्रैल 2020 को संपूर्ण विश्व में विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया। वर्ष 2020 में इस दिवस का मुख्य विषय जलवायु कार्यवाही है। उद्देश्य, विश्व भर में प्रजातियों के तेजी से विलुप्त होने पर ध्यान आकर्षित करना है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस दिवस को अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी मातृ दिवस के रूप में मनाया गया। पृथ्वी के संरक्षण हेतु विश्व भर में जागरूकता फैलाने हेतु विश्व पृथ्वी दिवस वर्ष उन्नीस सौ सत्तर से प्रतिवर्ष मनाया जा रहा है। प्रश्न छः, बाईस अप्रैल 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत कोविड 19 आपात प्रतिक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली तैयारी पैकेज के लिए कितनों कितने करोड़ रुपए के निवेश को स्वीकृति दे दी है? उत्तर, पंद्रह हजार करोड़ रुपए के निवेश को स्वीकृति दे दी है। महत्वपूर्ण तथ्य, 22 अप्रैल 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत कोविड 19 आपात प्रतिक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली तैयारी पैकेज के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए के निवेश को स्वीकृति दे दी है। इस स्वीकृत राशि का तीन चरणों में उपयोग किया जाएगा। अभी तक के लिए तत्काल कोविड 19 आपात प्रतिक्रिया सात हजार सात सौ चौदह करोड़ रुपए की धनराशि का प्रावधान किया गया है। शेष धनराशि मध्यावधि सहयोग एक से चार वर्ष के तौर पर मिशन मोड में उपलब्ध कराई जाएगी। पैकेज के मुख्य उद्देश्यों में शामिल है डायग्नोस्टिक्स और कोविड 19 समर्पित उपचार सुविधाओं का विकास, संक्रमित मरीजों के उपचार के लिए जरूरी चिकित्सा उपकरण और दवाओं की केंद्रीय खरीद, भविष्य में महामारियों से बचाव और तैयारियों में सहयोग के लिए राष्ट्रीय तथा राज्य स्वास्थ्य प्रणालियों को मजबूती देना और विकसित करना। प्रश्न सात, बाईस अप्रैल 2020 को सोशल मीडिया क्षेत्र की अमेरिकी कंपनी फेसबुक ने रिलायंस इंडस्ट्रीज समूह की जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड में कितनी हिस्सेदारी खरीदने हेतु करार किए जाने की घोषणा की?
उत्तर, नौ पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की। महत्वपूर्ण तथ्य 22 अप्रैल 2020 को सोशल मीडिया क्षेत्र की अमेरिकी कंपनी फेसबुक ने रिलायंस इंडस्ट्रीज समूह की जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड में हिस्सेदारी खरीदने हेतु करार किए जाने की घोषणा की। फेसबुक नौ पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने हेतु तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का निवेश करेगा। फेसबुक के निवेश में जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड की कीमत चार पॉइंट बासठ लाख करोड़ रुपए आकलित की गई है। रिलायंस इंडस्ट्रीज के दूरसंचार नेटवर्क जियो की शत प्रतिशत हिस्सेदारी जियो प्लेटफॉर्म्स के पास है। जियो प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड में फेसबुक की हिस्सेदारी नौ पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत होगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा अपने कर्ज को कम करने के प्रयासों के तहत फेसबुक के साथ यह सौदा किया गया। जियो और फेसबुक के बीच तालमेल से डिजिटल इंडिया के लक्ष्य को हासिल करने में मदद मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये थे 24 अप्रैल 2020 के महत्वपूर्ण Current Affairs. वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।